pappu yadav आज पूर्णिया से निर्दलीय नॉमिनेशन करने जा रहे हैं। इससे पहले इन्होंने अपनी पार्टी का विलय इसलिए कांग्रेस में कर लिया था कि कांग्रेस से इनको टिकट मिलेगा, लेकिन टिकट नहीं मिला और यह सीट RJD के खाते में चली गई। हमारे साथ खुद पप्पू जी मौजूद हैं। पप्पू जी, धोखा आपके साथ कहाँ हो गया?
नहीं, पहले तो ये बिल्कुल गलत है कि मेरा जो विलय हुआ वो टिकट के कारण तो हुआ ही नहीं। प्रियंका जी का फ़ोन, ये हम थोड़ी जानते थे कि विलय होगा पार्टी का। अब टिकट तो पहले बात हो ही गई थी, lalu yadav से मेरी रात में बात हो गई थी और वो मधेपुरा पर अड़े हुए थे, मधेपुरा के जिद पर अड़े हुए थे और वो अड़े हुए थे कि आप RJD के टिकट से लड़िए। मैंने उनको, लालू जी थे, तेजस्वी जी थे, संजय यादव जी थे, सभी लोग थे। 1.5 घंटा हमने उनसे कहा भी कि पूर्णिया में आप देखिएगा तो मेरी बचपना, मेरी ज़िंदगी, फिर यहाँ 4 बार MP बनना, फिर माँ 32,000 से चुनाव हार गई थी, 20 साल हम यहाँ नहीं थे। तो जब हम 20 साल नहीं थे, 10 साल मधेपुरा में थे, अलग थे, तो आप यहाँ कोई कैंडिडेट क्यों नहीं दे दिए? आप दे देते। आप 20 साल आप चुप रहे। अगले बार हम चुनाव लड़ना चाह रहे थे तो यहाँ पप्पू बाबू को, उदय बाबू को टिकट मिल गई कांग्रेस से और मेरी मैडम चुनाव लड़ रही थी, तो इसलिए हम छोड़ के मधेपुरा चले गए। देखिए, मैं बार बार कहता हूँ आपको कि जहाँ थोड़ा भी जाति का कहीं प्रोटेक्ट और हिंदू मुसलमान का कोई बात होती है ना, मैं वहाँ से भागता हूँ। देखिए, डर मुझे दुनिया में किसी चीज़ के नहीं है, बस रिश्ते का डर होता है कि रिश्ते खो ना जाए, रिश्ते चला ना जाए।
तो कांग्रेस की तरफ से जब वादा किया गया था तो आपको टिकट क्यों नहीं दिया गया?
मेरी नहीं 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 भैया, मैं नहीं मानता हूँ।
RJD से lalu yadav, tejashwi yadav क्यों अड़ गए कि उनको ही ये टिकट चाहिए?
नहीं, मुझको देखिए, मैं ये सीट आज़ादी के बाद से कांग्रेस की रही है, कभी भी यहाँ RJD चुनाव, मेरी माँ के खिलाफ RJD LJP का गठबंधन था, 20,000 वोट लाए। फिर CPM का गठबंधन था, मेरे खिलाफ 28,000 वोट लाए। जनता दल जब बड़ा था तो उस वक्त मात्र 43,000 मेरे खिलाफ वो वोट लाए। लालू जी घर घर मेरे खिलाफ गए थे, हम उसके बावजूद भी lalu yadav जी के साथ हमेशा रहे। आप उठा करके देख लीजिए, हम हमेशा मदद किए। मैं बार बार कहा कि एक सालों से लगभग पूर्णिया में प्रणाम पूर्णिया, सलाम पूर्णिया, जोहार पूर्णिया एक कैंपेन थी और उस कैंपेन से हम 6,80,000 परिवार के साथ हम चलते रहे, हम मिले। और उसके बाद आप जिस तरीके से आपने टारगेट कर लिया, एक तो कांग्रेस के साथ मेरी आइडियोलॉजिकल मर्जर था, पहले आप इसको समझिए। राहुल गांधी जी और आदरणीय प्रियंका गांधी जी मेरे लिए एक हॉट है, वो वहाँ पर कि वो टिकट देंगे ही, टिकट तो हम अपनी पार्टी से चुनाव लड़ना चाह रहे थे, हम तो कोई गठबंधन की बात तो हमने कभी की नहीं थी। lalu yadav जी ने बुलवाया तो हम गए और lalu yadav जी ने कहा कि नहीं, आप just you join RJD and fight election Madhepura. हमने उन दिन भी कहा कि मैं मधेपुरा इलेक्शन फाइट नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि मैंने पहले ही बहुत धोखे खाए हैं और पूर्णिया में नहीं छोड़ सकता हूँ। आप पूर्णिया दे दीजिए, मेरा आग्रह होगा। मर्जर अभी छोड़ दीजिए, मत की बात करिए, मैं लौट के आता हूँ तब फिर कोई बात होगी। तो फिर हम गए तो तब तक मैं एयरपोर्ट पे ही प्रियंका जी का फ़ोन आ गया। फ़ोन आने के बाद फिर मैसेज आ गया राहुल जी के यहाँ से कि just now you talk to KC Venugopal. फिर जब अब इतने के बावजूद मेरे पास सिवाय, तो मैंने तो मर्जर पार्टी को एक लार्जर कॉज के लिए किया, एक जो देश का जो लार्जर कॉज है या एक ब्रॉड प्रोस्पेक्ट है पार्टी का, तो इसलिए उसमें आप हमारे इसका तो हम तो दो दो सीट छोड़ दिए, lalu yadav जी तीनों सीट क्यों ले लिए? सुपौल भी ले लिए, पूर्णिया भी ले लिए। सुपौल में मैडम रंजीत रंजन के अलावा कोई चुनाव नहीं जीती अभी तक। बगल में अररिया आप चुनाव नहीं जीता पाते हैं, जहाँ 6.75 लाख 6.5 लाख मुस्लिम है, 5.25 लाख यादव है, आप नहीं जीता पाते हैं। आप एक बार बाय इलेक्शन लड़ा, आप 10 सालों से यहाँ, आप हमें समझ में ही नहीं आए कि तेजस्वी जी जिनको हम लोगों ने बातचीत की कि भाई मिल करके काम करिए, आप बढ़िए, हमारा पूरा सहयोग रहेगा। अब lalu yadav जी क्यों, अरे मुझको नहीं पता, मैं उसमें नहीं जाऊंगा, चलिए उनका अपना राजनीति थी, लेकिन कभी कहीं नॉमिनेशन करने नहीं गए और व्यक्तिगत इतनी नफरत क्यों इन लोगों के भीतर हुई। मैं तो डेस्टिनी को मैं ऐसा आदमी भी नहीं हूँ। और एक सीट का मामला था, सिर्फ पूर्णिया का मामला था, तो एक सीट का मामला में इतना नफरत होना, और बगल में तारिक अनवर साहब चुनाव लड़ रहे हैं, वहाँ नहीं आप गए, वहाँ चले जाते। किशनगंज में नॉमिनेशन था, वहाँ भी चले जाते। तो यहाँ नफरत थी तो मोहब्बत तो दिखती, कहीं कहीं तो जाते। राजनीति में कोई अंतिम चीज़ तो होती नहीं है, दुश्मनी तो होती नहीं है। दो भाई मिलके भी चुनाव लड़ते हैं, फ्रेंडली फाइट भी होता है, सीज फायर भी होता है, स्टेटस भी होता है, जनता की बातें हैं, जनता जिसको। लेकिन आप इस तरीके से, ये पूर्णिया है, ये मधेपुरा तो है नहीं, या और जगह तो है नहीं। पूर्णिया में आप सुनिए ना,
कहीं ऐसा तो नहीं कि pappu yadav ने एक बार ये कहा था कि tejashwi yadav lalu yadav के बेटा हैं, इसीलिए लोग उनको पूछ रहा है, अन्यथा लोग उनको पूछता तक नहीं।
या मैं नहीं सब मैं भैया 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 मैं पैर पकड़ता हूँ, इस सब चीज़ों में हमको मत डालिए।
कहीं ऐसा तो नहीं कि उसी का लोग बदला ले रहा है आपसे?
मैं वैसे ही बहुत थक चुका हूँ, 14-13 दिनों में बिल्कुल मैं परेशान हो गया हूँ। अब मुझे इतनी गंदी राजनीति से मुझे अब नहीं मतलब है। मुझे लगता है कि मेरी राजनीति इतनी गंदी है कि आराम से सेवा करने के लिए हम बने हैं। तो इसीलिए जिनको टाइम, वक्त और भगवान की जिस पर असीम कृपा होगी वो मुख्यमंत्री बने, पीएम बने, बने ना बने तो है 10 सालों से।
pappu yadav अभी भी कांग्रेस में हैं, क्योंकि बाहर में पोस्टर लगा हुआ है, ये बड़ा बड़ा होर्डिंग लगा हुआ है,
जो नफरत का आधार है ये तो लगा रहेगा, ये लगा रहेगा। कोनो राहुल गांधी जी और प्रियंका गांधी जी तो फोन करके तो बोल नहीं दिए कि खोल दीजिए, वो लगा रहेगा। इस बात को समझिए, राहुल गांधी के खिलाफ डी राजा की पत्नी चुनाव लड़ रही है ना कि नहीं लड़ रही है? ममता दीदी का संबंध अच्छा है ना, और वहाँ पर कांग्रेस अलग लड़ रही है ना। अरविंद केजरीवाल दिल्ली में लड़ रहे हैं और पंजाब में अलग लड़ रहे हैं ना कि नहीं लड़ रहे हैं? माले अगले बार सिवान में लड़ी थी ना कि नहीं लड़ी थी?
तो उसी तरीके से pappu yadav भी लड़ेंगे यहाँ से।
आज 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 राज्यसभा के सांसद कटिहार वाले अशफाक करीम जी नामांकन करने जा रहे हैं। ये कौन सा सेकुलरिज्म है? ये कौन सा इंडिया गठबंधन है? आप क्यों नहीं रोके? आप कहाँ से मजबूत करना चाहते हैं इंडिया गठबंधन को? आप मधेपुरा में क्या असर पड़ेगा, सुपौल में क्या असर पड़ेगा, अररिया में क्या असर पड़ेगा? आप जो जुनून था, पागलपन था लोगों के भीतर, आप उसको कम कर दिए। पूर्णिया में तो यहाँ आम लोग पागल हो गए, लेकिन और जगह आप क्या कीजिएगा? यहाँ तो हर घर की महिलाएं निकल गई, हमने कुछ नहीं बोला है, आज किसी को नहीं बुलाया। आप जाकर आइएगा, देखिएगा, ट्रेन के ट्रेन औरत मर्द बच्चे चल दिए जानकी नगर से, बनमनखी से, घर से निकल निकल करके।
तो pappu yadav को आखिर निर्दलीय क्यों चुनाव में जाना पड़ रहा है?
भैया मुझे तो वही बात तो मैं कह रहा हूँ ना, मैंने तो ये बात शुरू दिन से बोल रहा हूँ ना कि आप एक सीट से इतना जिद क्यों? और वो जिद तब जब हमने लाखों लाख लोगों की भीड़ रंगभूमि में यहाँ के गरीब गुरबा आए, उसके बाद जिद, फिर बाहर से आप किसी को ला करके, तो इसको पहले ही आप, पहले भी तो ये विधायक थी, पहले लड़ा लेते, पहले क्यों नहीं लड़ाए? उसके 20 साल में आप लड़ा लेते, और आपको इतना ही था तो पहले भी लड़ा लेते। आप राजबल्लभ यादव के भाई विनोद यादव को क्यों नहीं रोक पा रहे हैं? आप उसको रोकिए कि सरवन जीते। आप साबुद्दीन साहब की पत्नी को आप समझाइए, आप बोलिए कि हम आपको राज्यसभा एमपी बनाएंगे। आप प्रभुनाथ भाई के बेटे को रोकिए, आप क्यों दे दिए महाराजगंज से?
तो pappu yadav से इतना नफरत क्यों है?
आप कन्हैया भैया, आप उनको हम ही से नफरत है कि नहीं है मैं नहीं जानता। कन्हैया को क्या हुआ? कन्हैया को सीट क्यों नहीं मिली? कन्हैया की सीट आपने क्यों दे दिया? आपने साबुद्दीन साहब के बारे में क्यों नहीं सोचा? आप प्रभुनाथ भाई जेल में, आप उनकी प्रभुनाथ भाई की सीट के बारे में क्यों नहीं सोचा? आप किनको, आप पुराने किसको साथ में रखते हैं? भैया वो तो उनका दायित्व है। मैं इतना जानता हूँ कि हम लोग मिलकर ही चलें तो ज़्यादा अच्छा होगा। मैं तेजस्वी जी से आग्रह करूंगा, इतना नफरत राजनीति में और व्यक्तिगत जीवन में सही नहीं है।
ब्रॉड प्लेटफॉर्म आपको मिला हुआ है और आपको पिता जी का पूरा सानिध्य मिला हुआ है। आपने अच्छा कि आप बढ़िए, हमारा सहयोग, हमारा सानिध्य भी आने वाले समय में मिलेगा। राजनीति में कोई अंतिम चीज़ नहीं होती है और राजनीति में कोई दुश्मनी नहीं होती है।
pappu yadav, कहा जाता है कि सीमांचल इलाके में बहुत पकड़ है pappu yadav की, ऐसे में उनको कांग्रेस से टिकट नहीं मिलना, महागठबंधन के साथ नहीं जाना, कितना असर पड़ेगा चुनाव पर?
सर, हम इसमें कुछ नहीं बोलेंगे, हम प्रयास करेंगे इंडिया गठबंधन को अगल बगल में हमारे साथी, हमारी जो छोटी ताकत है वहाँ ईमानदारी से काम करें। हमारा प्रयास होगा कि मीसा भारती जी या रोहिणी जहाँ लड़ रही है, यदि मेरी ज़रूरत महसूस होगी तो मैं उनको सहयोग कर पाऊँ।
लेकिन आपके ज़रूरत में तो वो लोग काम ही नहीं आ रहे हैं, यहाँ तो आपको सीट ही नहीं दिए।
भैया, हम मेरे लिए मेरा वर्कर, मेरे लिए मेरा साथी, परिवार, पूर्णिया की जनता काफ़ी भगवान है। कभी भी हमेशा पूर्णिया की जनता ने चुनौती कबूल किया है और जब जब पूर्णिया के बेटे पर हमले हुए हैं तब तब पूर्णिया की हर माँ, बेटी, बहन खड़ी हुई है। आप इसको आप समझिएगा। मैं बहुत बड़ी बात तो नहीं बोलूँगा, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि पहली बार मैं बहुत चुनाव लड़ा, लेकिन ज़िंदगी का जो परिवार का प्यार और पूर्णिया जो जिसको मैं भगवान मानता हूँ, आस्था में जिस तरीके से हर घर के लोगों ने जाति धर्म से ऊपर उठ करके आशीर्वाद दिया है ना, दुनिया में मैं राजनीति आगे छोड़ दूं मंजूर है। मैंने दिल भी जीता, मैंने पूर्णिया को देश और दुनिया के मानचित्र में गिनती होगी 4 जून को, जीत गए हम अभी। अब इससे बड़ी जीत क्या चाहिए कि पूर्णिया को दुनिया 14 दिन पूर्णिया पप्पू कांग्रेस मधेपुरा, पूर्णिया पप्पू कांग्रेस मधेपुरा, इसके अलावा तो कुछ है ही नहीं।
मैंने कांग्रेस का भी साथ आपको है, कांग्रेस का साथ मिलेगा चुनाव में।
जी, कांग्रेस का साथ मुझे नहीं पता, लेकिन मैं दोनों लीडर को बहुत रेस्पेक्ट के साथ देखता हूं और मुझे दोनों लीडर की तरफ से जिस तरह ज्वाइनिंग के लिए बुलाया गया था उसमें ना उन्होंने कोई बात नहीं कही है, ना उनका फ़ोन आया है।
pappu yadav 3 बार यहाँ से सांसद रहे, 2 बार निर्दलीय रहे, इस बार क्या लगता है?
नहीं, तीनों बार निर्दलीय रहे। देखिए, मैं पहले कहूँगा 400 पार, 600 पार, 800 पार अति सुक्ति वाली बात नहीं है। मैं दिल से कहता हूँ, चुनाव जिताने की जिम्मेदारी जनता की, भगवान की होती है। मैं इस पर कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन मैं यह ज़रूर प्रयास करूँगा कि हर घर का 20 लाख 23 लाख लोगों का मैं दिल जीतूँ।
RJD और बीमा भारती को पटकनी देंगे।
सर, मेरे बारे में मैं को कुछ जानता ही नहीं हूँ। मैं बीमा
अरे यार कहाँ घुस रहे हो बीच में यार?
जी मेरे बीमा जी मेरी बेटी के तरह हमेशा रही है, हमेशा हमेशा रही है। अभी भी चेयरमैन बनाने में मैं उनके साथ था, पैर पकड़ा उनके लिए, और मेरे लिए वो परिवार है। देखिए, रावण भी ना शिव से गए थे आशीर्वाद माने, उसकी पूजा करते थे, और दुर्योधन भी कृष्ण से आशीर्वाद लेने गए थे, मिला किसको? तो पूरा शिव परिवार है पूर्णिया, मेरे लिए इनका आशीर्वाद ही काफ़ी है। जब हम पूर्णिया के आशीर्वाद को जीत लिए तो समझिए दुनिया जीत लिए। मेरे लिए हम लोग मिल कर के चुनाव लड़े, वो भी आराम से लड़े, वो भी किसी दल से, मेरा उनको बधाई है, सम्मान है कि वो लड़े। हम लोग परिवार के माहौल में लड़े, चुनाव परिवार के माहौल में ही लड़ा जाता है। नफरत का आधार पटना वाले को रखने दीजिए, हम लोग घर वाले हैं, यहाँ नफरत ना रखें।
तो pappu yadav चुनाव मैदान में जाने की तैयारी में है और एक तस्वीर आपको दिखाने की कोशिश करेंगे बाहर अर्जुन भवन का, जो pappu yadav का घर है, और यहाँ पर अभी भी कांग्रेस का बैनर और पोस्टर लगा हुआ है। साफ तौर पर pappu yadav यह मानते हैं कि कांग्रेस उनके साथ है और वो प्रियंका और राहुल गांधी का उनको आशीर्वाद प्राप्त है। आज से चुनाव मैदान में जा रहे हैं और अब देखना यह होगा कि पूर्णिया की जनता किसके साथ जाती है, लेकिन pappu yadav पूरे दमखम के साथ इस बार चुनाव मैदान में हैं। कैमरामैन अश्वनी के साथ चंद्रमोहन कुमार, पूर्णिया, News18 India.